प्रत्वी को श्रेष्ठ जान करके इसका दर्शन करने के लिए मैं जब आया जैसे भारत में रहने वाले लोग विदेश की बड़ी प्रसंसा करते हैं लंडन बड़ा अच्छा है, अमेरिका बड़ा अच्छा है, औस्ट्रेलिया बड़ा बढ़िया है लेकिन आप जब जाओगे ना कभी दुरभाग्य से और जैसे ही आप महां पहुंचोगे ना उसी दिन से ही आपकी उल्टी गिंती शुरू होगी अब कितने दिन और रहे गए अब कितने दिन और रहे गए अब बस दो दिन और रहे गए और जिस दन आप बापस लोट करके भारत आओगे अपना ही भारत है यहीं पूरे जीवन रहे हैं लेकिन वो हवाई जाज में नीद ही नहीं आती है बोले अब तो भारत पहुंचना है आहा जैसे निकलेंगे एरपोर्ट से थोड़ी थोड़ी नमी होगी हवा में वो जब सपर्श करी कितना बढ़िया लगेगा गाडियों के ह वरनों की आवाज आएगी कानों में भौ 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 बज रहे हैं दुवा उड़ रहा है कहां सीधी सीधी रेल गाड़ी चल रही थी अभी तरक विदेशों में अब गाड़ी कहीं से भी गुसा दो कहीं भी उड़ा दो कहीं भी लगा दो कहीं भी बैठ जाओं कहीं भी देखा लो कहीं भी कितना स्वतंत्र है हमारा भारत कहने का विप्राय भारत में रहने वाले विदेश की बड़ी प्रसंसा करते हैं पर जब विदेश चले जाते हैं तो उनको पता चलता नहीं नहीं भारती बढ़िया था लेकिन जैसे हम लोग स्वर्ग की प्रसंसा करते हैं, अन्य लोकों की प्रसंसा करते हैं, भागवजी में बरणन ऐसे ही स्वर्ग लोग के देवता भारत की बड़ी प्रसंसा करते हैं, प्रत्वी की बड़ी प्रसंसा करते हैं, बोले प्रत्वी कितनी बढ़िया है, अच्छा क्या कहके प्रसंसा करते हैं पता है यह इंसान कितने सोभाग्य शाली है वो ले क्यों अरे इनको श्नान करने के लिए यमुना गंगा प्राप्त हुई है हम देवताओं को प्राप्त नहीं है यह इनसान कितने सोभाग्य शाली है क्यों दर्शन करने के लिए इनको आधी आधी तीर्थ प्राप्त हुए हैं हमको नहीं है यह मानव कितने सोभाग गिशाली हैं क्यों यह ऐसी भूमी पर घूमते हैं जहां पर श्री पुकाराम जी महाराज जैसे भक्त हुए जहां पर जनाबाई जैसी भक्ता हुई जहां पर मीरा भाई जैसी भक्ति मती हुई ऐसे भूमी पर इनको ब्रमण करने को मिलता है यह इनसान कितने सोभाग गिशाली हैं इनको वरंदावन की रज मातिय से लगाने का अउस्सर प्राप्त होता है जिस रज में शाम सुंदर नंगे पाउं घूमें इन बातों को कहकर के हमार नारज जि स्भावार में नारज जी पत्तव पर आए जैसे ही नारज जी प्रतुवी पर आए तो जैसा सोचा था बिल्कुल उसके विपरीत प्रत्वी, क्या देखा, वो ले कैसे हैं यहां के लोग, सत्यम नास्ती तपह सौचम दयादानम न विद्यते, उधर भरिणों जीवा बरा का कूट भाशिन, सब लोग इधर देखो, बहुत ध्यान से सुनो, साड़े तीन से साथ बज़े तक आपको और कहीं देखना ही नहीं है, केवल हमको देखो, हमारे पीछे पंडरी नाद भगवान को देखो, भाव से कथा सुनो, हम एक बात कहें, आज प्रत्म दिन है कथा का, कथा वक्ता नहीं सुनाता है, श्रोता वक्ता से बुलवाते हैं, श्रोताओं का भाव, श्रोताओं के एक्स्प्रेशन, सोताओं की स्थिति वह वक्ता से बुलवाती है इसलिए आप लोग बिलकुल सावधान और प्रेम भरकर के कथा सुनों आप जब हम कता सुनाते आपको देखते हैं आप इधर उधर देखते हूं मैं कथा भूल जाता हूं इसलिए आप लोग सावधाने से बस हमको कथा सुनों बस साड़े तीन बजे से लेके साथ बजे तो कुछ करना ही नहीं आपने और थोड़ी बहुत लोग माता हैं गर्मी ल बढ़िया हो जाएगी थोड़े और भहिया कुछ साइलेंट कूलर लगवा दो जिससे नेक और थोड़ी हवा हवा लगे आपकी विवस्ता सब हो जाएगी आप बस कथा सुनों कि बुले नावन भिहारी लाले के नारज जी ने क्या देखा प्रत्वी पर आकर के सत्यम नास नास्ति नारज जी बूले यहां के लोग तो सत्ती नहीं बोलते हैं बात-बात पर जूट बोलते हैं नारज जी ने किसी से पूछा यह घर किसका है बुले मेरा घर है अरे तेरा घर के से हो गया तुझ मैं इतनी सामर्थ कह से आ गई कि तुँ घर बने वाले यह भी एक असत्य है ये व्यापार मेरा व्यापार मैंने खड़ा किया तुम केसे कर सकते हो ये आपकी सामर्थ से परी की बात है ये भी एक जूट है ये भी एक असत्य है पर ये असत्य तो बहुत दूर की बात हम तो वास्तविक असत्य बोलते हैं बहुत असित्य बोलते हैं अच्छा एक बात बताएं एक डाइरी रखा कीजिए उसमें अच्छे अच्छे गुण लिखते रखे रखिएगा और स्केल से ऐसे लाइन्स बना दीजेगा आगे जैसे सबसे पहला अच्छा गुण क्या है सत्य दूसरा अच्छा गुण क्या है पवित्रता तीसरा अच्छा गुण क्या है परोपकार दूसरे की साहता ऐसे अच्छे गुणों की लिस्ट बनाओ और आगे वाले जो कॉलम है ना उनमें डे और टाइम लिखा करो सत्य मैंने पूरे दिन आज असत्य बोला ही नहीं सत्य बोला तो अपनी डेट नोट करो आज मैंने पूरे दिन सत्य बोला मैंने असत्य बोला ही नहीं आप इससे क्या नुभव करेंगे एक महिना में देखेंगे कि आपने सत्य के वल चारी बार बोला है आप क्या नुभव करेंगे कि आपने परोपकार के वर दोरी दिन किया है आप क्या नुभव करेंगे आप पवित्र के वर एक ही दिन रहे हो और उस समय अपने उपर विचार होगा और मैं चाहता हूँ कि मैं भगवान को प्राप्त कर लूँ मेरी स्थिती क्या चल रही है हम लोगों की स्थिती बड़ी खराब है सत्यम नास्ती एक भी दिन हमारा ऐसा नहीं निकलता जिस दिन हम किसी से जूट ना बोलते हूं दूसरा तपह नास्ती नारज जी कहते हम तप भी नहीं करते हम भजन नहीं करते भजन नहीं केवल दिखावा है केवल खाना पूर्ती कर रहे हैं भजन वास्तों में हमसे बनी नहीं पाता है तपह नास्ति सौचम नास्ति सौच माने पवित्र था पवित्र नहीं है हम आप कहोगे माराजी तरकाल नाताओं मैं तीन बार नाताओं मैं शुद्ध खाताओं, शुद्ध पीताओं, शुद्ध पहंताओं। अरे ये तो बहारीआवरण है, मन की बटाओ। मन पवित्र है, बुद्धी में विचारधारा पवित्र है। कुछ पवित्र नहीं है बाहिए पवित्रता केबल दिखाते हैं हम लोग हम लोग भीतर से महापवित्र है और यह अपवित्रता कब दिखती है हमारी पता है हम जिस कारे को करते हैं हमसे अच्छा करने वाला हमारे सामने आ जाए तुरंत हमारी अपवित्रता दिखाई दे जा यह तो ऐसा है, यह तो ऐसा है, क्यों कि आप जो करते हो यह वो करता है, आप से अच्छा कर रहा है, आप से स्रेष्ठ जन दिखते ही, आपके अंदर इरशा प्रगट हो जाती है, कहां गही आपकी पवित्र था, महापवित्र हैं हम लोग, आपके सामने चार बात अच्छी किसी और के लिए कोई कह दे तो आपका बुद्धी, आपका मन उसी समय पवित्र हो जाता है सौचम नास्ति, सत्यम नास्ति, तपह नास्ति, सौचम नास्ति, चौथा कहा दया नास्ति हम लोगों में दया नहीं है दया भी दिखावी की है कैसी दया हमारे अंदर किसी पर दया कर दी हमने दया करने के बाद कमरे में जाके गाड़ी में बैठके हैं जहांब जो फोन करेंगे घरवालों को फोन करके बताएंगे पत्नी को बताएं, बच्चों को बताएं, मित्र को बताएं, आज बएक परिवार था, वो बड़ा गरीब सा, तो मैंने खरीद के दे दिया उनको, चार जगे, कभी ऐसा हुआ है कि किसी पर दया की, और बिना बताएं आप निकल गए हो, बिना बताएं आपने वरशों निकाल दियो, नहीं, बताएं बेना तो हम दया करी नहीं पाते, आश्रमों में कभी जाओ, तो कई जगे आश्रमों में भार पत्थर लगा रहता है, अपनी दादाजी की स्मृति में, पिताजी की आज्या से, माताजी के कहने से, मैंने इस आश्रम में ये कमरा बनवा करके, और न नीचे अपना एड्रेस लिख देते हैं उसमें, एक जगे तो आश्रम में में रुखा मां पंखे पर ही लिख रहे थे, कहीं चले जाओ, कूलरों में लिखे रहते हैं, भेंट करता का नाम नीचे, घडियों में लिखे रहते हैं, बड़ी-बड़े मंदिरों में देखो, ब भेंट करता, नाम जे, खाय को, और फिर वही व्यक्ति जिसने भेंट करी नो, ब्यारी जी जारो, गड़ी देखना, गड़ी, ये नहीं कहरा, ठाक उर्ची को देखना, गड़ी देखना, हमारे बुर्णावन में पूल पंगला पनवाएंगे, मंदिर में, और ठाक उर्ची दया करने के बाद मैं, परुपकार करने के बाद मैं, सेवा करने के बाद मैं, क्यों उसका प्रदर्शन? कई लोग मुझे ही पकल लेते हैं बोले आप कथा काई प्रदर्शन कर रहे हो सब जगे दिखा रहे हो देखो यहां कथा चल रही है से अरे हमारी कथा कहने से या हमारी कोई सेवा करने से और उसको बताने से चार लोगों के मन में करने का भाव आ जाए तो वो तो ठीक है ना सत्यम नास्ति तपह नास्ति सौचम नास्ति दया नास्ति दया नहीं है और दानम नास्ति दान भी नहीं करते हम सत्यम नास्ति तपह सौचम दया दानम न विद्यते बोले हमारा उद्देश क्या है नारजी केते हैं संसार में हर मानव का एक ही उद्देश है उद्देश क्या पता है हमारा मेरा आपका हम सबका एक ही उद्देश है उदर भरिनों जीवा बकार कूट भाशन केवल और केवल पेट भरना हमारा उद्देश है हम कथा सुना रहे हैं इसके पीछे भी कहीना कही सुक्षम उद्देश यही है ये कथा से हमारा घर भी चलेगा, हमारा तन भी चलेगा, आपका उद्देश्य भी है, साब का यही उद्देश्य है, हमारे मूल उद्देश्य में ठाकुर जी है ही नहीं, मूल उद्देश्य में केवल और केवल ये उदर भरना, पेट भरना, बच्चे को स्कूल में दाखिल स्कूल चले जाते हैं, क्या बोलते हैं उसको, डे केर, डे केर में जाता है साड़ीत तीन वर्ष का बालक, हुम, बहुत खतरनाक टाइम आ गया है, हमारी सास्त्राग्या करते हैं, लालेत पंच वर्ष आने, पंच वर्ष तक तो उस बालक को ब्लाड प्यार में रखो, उसको कहीं मत भेजो, लेकिन आप लोग भी बात दे नहीं हैं, मैंने एक मत पता से तो मेरी भेंस में, मैंने क्यों इतनी जल्दी भेजते हो, महराज जी, आप कहरो पांच वर्ष तक घर रखो, फिर स्कूल में एडमिशन नहीं लेते बच्चों का, अगर नहीं भेजो तो, क्या करें, जड़ी खराब हो गई है, तो फिर मंजिल को क्या दोश दें, इमारित को क्या दोश दें, लेकिन इतने से बालक को भी हमने विद्या ले भेजा, लाखों रुपे में एडमिशन कराया, फिर उसके बाद युनिवर्स्टी भेजा, विदेश पढ़ने भेज दिया, उद्देश चिक्या था, जैसे हम उदर भरना सिख गयें, ये भी सिख जाए, उदर भरिनो जीवा, उसको भी उदर भरने के लिए हम लोग प्रिर्द कर रहे हैं, उदर भरे सोई पाठ पढ़ाँ है, तुल्जी दाज जी महाराज कहता हम, उदर भरने की सिक्छा सिखा रहे हैं हम उसको भी, तो हमारा उद्धिश यही है केवल पेट भरे हमारा पाखंड निर्ता संतो विरक्ता सा परिग्रह तरुनी प्रभुता गेह शाल को बुद्धिदायक पाखंड निर्ता संतो बोले भक्ती के नाम पर पाखंड बहुत हो गया है अच्छा ये बात आज की नहीं है नारज जी माराज प्रत्वी पर कब आये होंगे पांच हजार वर्ष पहले जब कल्यूक प्रारम हुआगा तब की बात होगी है तब भी नारज जी ने देख लिया कि भक्ती नहीं है केवल पाखंड लोगों के अंदर पाखंड निर्ताह संतो विरक्तास परिग्रह बोले केवल दिखाने के लिए विरक्त हो गये हैं दिखाने के लिए हो गये हैं कि हाँ भाई हम तो आसकते नहीं हमने सब छोड़ चाड़ दिया घर परिवार लेकिन बस दिखावे में विरक्त हैं अंदर से सब कुछ है एक लाग रुपे की कड़ी आपने चड़ाई महाराजी पईसानी चूते चीम्ता से उठागे जे मदरी चूते नहीं हैं चीम्ता रखा हमारे पास इतना शोर कहां से आरा भाई सुवे से सोने नहीं दे रहे हैं इतना शोर मौनी बाबा के आश्रम नाम क्या मौनी बाबा है ओ क्या रहा है शोर ओ इतना वुशाल महल किसका खड़ा है त्यागी जी महाराज का नाम क्या है त्यागी जी महल इतने सारे बच्चे किसके गूमरे भाई ब्रह्मचारी जी के सब उल्टा पुल्टा है मारा संसार में अच्छा ये बात मैं सब के लिए नहीं कह रहा हूँ पर हाँ अधिकतर लोगों के लिए कह रहा हूँ कुछ परसेंट में बचा है कि जहां सब सुब व्यवस्थेत है आग ये तो बहुत सारी बाते हैं घरों की भी बातें लिखी हुई है घरों में क्या क्या होता अब उन सब पर नहीं बोलना नहीं तो आप एक दूसरे में दोश देखने लग जाओगे अच्छा कथा में ये जरूर होता है कथा में जब व्याज जी कोई दोश युक्त बात बताते हैं व्यक्ति को खुद में देखनी चाहिए, खुद में नहीं देखता, तेरे बारे में बोलने हैं ये, कई बारे ऐसा होता, आपको ये कथा क्या है, दरपन है, खुद को देखो यहां पर, यहां जिसके दोश बताए जा रहे हैं, उसको स्वेम बता चल जाएगा कि ये मेरे बार आपको सुना दिजाई का रुदय का कम है में कुद ड़ खो भाजन की कोई बात बात के पवित्रता के की बात हुदे का कह रहे हैं, तेरे लिए के अरे तुम देखो ना उसको सुनी हिरा है, उसको सुनने दो, कथा में आप किसी के नहीं हो, आप अपने लिए वेठे हो यहा प्रवता प्रभुता गेहे शालको बुद्धी दायक कन्या विक्रेइनों लोभा दंपती नाम चकलकनम आगे वरणन करते हैं तरुणी प्रभुता गेहे अब इस बात से कई लोगों को बुरा लग सकता है लिकने ये सत्य है उलक्या है उलक्ष घर में किसकी चल रही है मा की नहीं चल रही है पत्नी की चल रही है मा बचरी बैठी चुपचाब आप भी वोई करो जो ये कहेगी वोई करना पड़ेगा शालको बुद्धी दायक बड़े भाया विचारे दूर बैठे हैं उनसे नहीं पूछा जा रहा है लेकिन पत्नी के भाया मतलब शाले साहब वो कहते हैं जी जा जी ऐसे करना आप तो यह होगा अच्छा ये केवल हमारे आपके साथ नहीं है भगवान भी इस चक्कर में भसे हैं मैंने एक बार जगनात पुरी में एक संत से प्रशन किया मैंने महराजी एक बार बताओ मंदिर की ध्वजा में ये सूर्य चंद्र क्यों बने हैं तब हमारे पर्म पूझने प्रातस्मरणिय श्री जेर स्वामी मत के पूझने श्री इंद्रा रमनाचारी जी महराज ने इसका उत्तर दिया विनोध में लेकिन था उत्तर बड़ा बड़िया कहते हैं वो बोले सूर्य तो प्रकाश का प्रतीक है इसलिए सूर्य है द्वजा में उसको देखने से प्रकाश मान जो व्यक्ति द्वजा का दर्शन करता उसका जीवन प्रकाशित हो जाता है अज्ञान का अंधकार नश् और मैंने का चंद्र क्यों है तो वो हस करके बोले क्यों कि चंद्रमा भगवान का साला है मने मतलब बोले लक्ष्मी भगवान की पत्नी कहां से प्रकाट हुई समुद्र से और चंद्रमा ये कहां से प्रकाट हुआ समुद्र से तो ये कौन हुआ भगवान का साला भई लक् लक्षमी कभी ना कभी किसी ना किसी बात से लड़ती रहती भगवान से और जब भी जगनात भगवान से लक्षमी लड़ने के लिए आती है तो भगवान ऐसे नजर उपर करके देखते हैं मानो लक्षमी कहती है उपर क्या देखरो बोले तुम भी देखो हमने अपने साले को अपने उपर बैठा रखा तुमारा भाया उपर बैठा है तब लक्षमी कहती है बताओ कितने बचारे शीलवान हमारे भाया को उपर बैठा रखा है चलो कोई बात नहीं जो बात पर भी व ठाकुर जी ने चंद्रमा बेठा रखें अपनी ध्वजा पर जब भी लक्षमी जी को कुरोध आता ठाकुर जी ऐसी देखते हैं अच्छा चाहां नहीं सुनने हम तुमारी बात तो उपर देख रहे हैं कहीं हमारे भाया को नीचे नहीं उतार दें इसलिए बात वहीं विश् कन्या विक्राइनों लोभा तंपती नाम चकल कनम बच्चे को इसलिए नहीं पढ़ाया जा रहा कि तू योग्य बन बच्चे इसके लिए पढ़ाया जा रहा है कि योग्य घर की कन्या ब्या करेगी और संग में धन लेके आएगी पता चला कि बेटा तो कुछ करते ही नहीं है तो फिर हम कुछ मागी नहीं सकते धन कि क्या करता है आपका पुत्र आप तो रेट फिक्स हो गया है डॉक्टर होगा तो इतना मांग सकते हैं चार्टेड अकाउंटेंट होगा तो इतना मांग सकते हैं इंजिनेर होगा तो इतना मांग सकते हैं क्या करता है बालक वोल कुछ नहीं दुकान पर बैठता है दही जी नहीं मिलेगा क्या करोगे बैटा उसको इसलिए नहीं पढ़ाया जा रहा कि तुम योग बनों इसलिए पढ़ाया जाता है अच्छे घर की कन्या आएगी और धन लेकर के आएगी अरे विक्रे हो रहा है क्या कन्या का कन्या विक्रे नो लोभात दंपती नाम चकलकनम अब यहां पूरी बात ऐसी वताई है सारी हम लोग यह सब नारज जी को दर्शन हो रहा है नयोगी नईवसिद्धोवा नज्ञानी सत्क्रियो नराह कलीता वानले नात्य साधनं भस्मतां गतं अटशूला जन्यपदाश विशूला द्वजातया कामन्या केश शूलिन्या संभवंते कलब्या इस प्रकार श्री नारज जी महराज दर्शन कर रहे हैं और दर्शन करते हुए श्री नारज जी महराज सब जगे ब्रह्मन करते करते बड़े परिशान हो रहे थे परशान होते हुए श्री नारजी महाराज जैसे ही वरंदावन पहुँचे तो वरंदावन में क्या देखा भो भो साधो छणम तिष्ठत मचिंता मपिनाशय दर्शनम तवलो कस्य सर्वता गहरं परम नारजी महाराज जैसे वरंदावन पहुचे तो वरंदावन में एक युवती नदी के तट पर रुधन कर रही है और उसकी गोध में दो व्रध लेटे हैं युवती की गोध में ब्रध नारजी महाराज महां से निकलने लगे उस रोती हुई युवती ने नारजी को रोका नारजी बोले तुम्हारा बड़ा आश्यर जन्य रूप है तुम युवा हो तुमारी गोध में दो व्रध लेटे हैं यह शोभा तुम नहीं देता मुझे बताओगी तुम कौन हो और रोक्यों रही हो और यह दो व्रध कौन है तब उस युवती ने अपना परिछे देते हुए कहा अहम भगती रित ख्याता इमूमे तन योमतों ग्यान वैरा अग्यना मानों काल योगे नजर जरों मैं भगती हूँ और यह दौनों मेरे बेटे ग्यान और वैराग के कलियूग के प्रभाव से मेरे दौनों पुत्र ग्यान और वैराग व्रध हो गए हैं और मैं अभी भी युवा हूँ मैं भी व्रध हूई थी कहीं कहीं जाकर के कहां कहां ब्रमन किया भक्ति महारानी कहती है उत्पन्ना द्रवने साहं मेरा द्रवन याने कि दक्षन भारत में मेरा जन्म हुआ उत्पन्ना द्रवने साहं बृध्धिम करनाटके गताम पचित पचिन महाराश्रे गुरुजने जिर्णताम गता